हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel master plumber में। अभी आप ये प्रोडक्ट जो देख रहे हैं हमने फ्लिपकार्ट से ऑनलाइन मंगवाया है, क्लाइंट ने कहा था, और ये कार वाशिंग के लिए मंगाया गया है। इसमें एक hose pipe, flexible hose pipe है और दूसरा washing spray gun है। यह है washing spray gun और उसके साथ और भी एसेसरीज हैं। और यह है hose pipe, flexible hose pipe है या garden pipe भी कह सकते हैं। इसमें जो है सो एक ये पाइप का मुंह जो है सो हम नल में लगाएंगे। बहुत ही अच्छे तरीके से सिस्टम दिया हुआ नल में लगाने के लिए। अब पतला से पतला नल हो या मोटा से मोटा नल का मुंह हो, उसमें आसानी से आप लगा सकते हैं। ये सन आइस कंपनी का पाइप है जो बहुत ही बेस्ट क्वालिटी का पाइप है। लगभग इसका लेंथ 30 मीटर है और हाफ इंची साइज है उसका। ये है washing spray gun और इसके साथ और भी एसेसरीज हैं। ये है दो पाइप कनेक्टर भी दिया हुआ है। ये washing spray gun है, इसे हम खोल करके दिखाते हैं। बहुत ही बेस्ट क्वालिटी का ये washing spray gun भी है। हाँ, बड़ा ही सॉफ्ट चलता है, ज़्यादा हार्ड नहीं है। लॉक का भी सिस्टम है, जो आप पानी चालू करने के बाद लॉक कर देंगे तो पानी चलता रहेगा। और ये दो पाइप कनेक्टर भी दिया, और भी पाइप आप जोड़ना चाहेंगे तो जोड़ सकते हैं। और इसमें क्लिप भी दिया हुआ है, जो पाइप लगाने के बाद टाइट कर देंगे। इसको हम इसमें सेट करके इस पाइप को खोलते हैं। जब तक आप मेरे चैनल master plumber को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं और इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें। अभी हम इसको सेट करते हैं। पहले क्लिप को घुसा देंगे और उसके बाद जो है सो इस पाइप को कनेक्ट करेंगे। ये आराम से आप चढ़ा सकते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम मतलब हार्ड नहीं है। आराम आराम से आप घुमा घुमा के घुसा दीजिए और अच्छे तरीके से घुसाइए जहाँ तक चढ़े, जिससे पानी लीकेज ना हो। और क्लैम्प को एडजस्ट करके आप क्लिप को टाइट कर दें। टाइट भी बहुत ही आसानी से होता है, देखते हैं जैसा कि ये इसमें कोई रिंच नहीं लगता है, हाथ से ही आप टाइट कर सकते हैं। सारा सिस्टम फोल्डिंग है और बहुत ही अच्छा सिस्टम है। पूरा हमने सेट कर दिया पाइप को और इस नल में हम सेट करेंगे। इस नल को हमने लोकल दुकान से परचेज़ किया हुआ। इसी नल में हम इसे कनेक्ट करेंगे और पानी चालू करके दिखाएंगे। ये वॉश बेसन, इसी वॉश बेसन के एंगल कक में हम जो है इसे एंगल कक को खोल करके एक GIT लगाएंगे और इसी में नल भी रहेगा और एंगल कक को भी हम टाइट करेंगे। ये कार है, इसी कार को हम वॉशिंग करके दिखाएंगे।
जैसा कि आप देख रहे हैं, हमने इसमें एंगल कक को भी और नल को भी टाइट कर दिया है। बहुत ही बेहतरीन सिस्टम से पानी कहीं से लीकेज वगैरह नहीं हो रहा है। पानी को चालू करके दिखाते हैं। ये 5 फ्लोर का फोर्स है, बहुत ही अच्छा फोर्स दे रहा है। 5वें मंजिल पर टंकी लगा हुआ है। इस मुंह नल के मुंह में जैसे इसको आसानी से पाइप को घुसाएंगे, पाइप कनेक्टर को टाइट करने वाला को, और अच्छे से तरीक़ा से टाइट करेंगे, ज़्यादा टाइट भी ना करेंगे, जिससे क्या होता है क्लैंप स्लिप हो सकता है, क्लैंप का नट, क्लिप का नट। और इसको हम खोलते हैं, पानी ये चालू हो गया है। इसमें पहले एयर निकलता है, हाँ, उसके बाद पानी निकल गया। बहुत ही अच्छा फोर्स दे रहा है और इस gun में फोर्स देना भी चाहिए, तभी तो अच्छा से गाड़ी को हम वॉश कर पाएंगे। इसके मुंह पर जो है सो नब में जो है सो एडजस्टेबल लगा हुआ है, जितना आप टाइट करेंगे उतना ही पानी जो है सो फुहारा की तरह छितरा के फैल के पानी देगा। जैसा कि आप देख रहे हैं, बहुत ही अच्छा तरीका से पानी देता है, जो कार वाशिंग के लिए काफ़ी है, अच्छा है। और जितना आप ढीला करेंगे उतना ही जो है सो पानी जेट की तरह पतला पतला छेद की तरह पानी देगा। ज़्यादा ढीला करेंगे तो खुल भी जाता है। एक अंदाज से ही आप जो है सो मीडियम में रखेंगे, बीच में रखेंगे तो जेट की तरह पानी देगा, मतलब पतला छेद की तरह पानी देगा, जो फोर्स देता है। बहुत ही अच्छा फोर्स है, लगभग इसका 200 से 300 PSI का फोर्स है। कार वाशिंग वाले के यहाँ तो 1000-1200 PSI का फोर्स रहता है, ये 200 से 300 PSI का फोर्स देता है। यहाँ तो प्रेशर मशीन नहीं लगा हुआ ना, इसके वजह से ये गाड़ी धोने के लिए लगभग ठीक ठाक ही है फोर्स है, बहुत ही अच्छा फोर्स है। बहुत ही अच्छे तरीके से आप जो है सो कार को वॉश कर पाएंगे। फोर्स जो है सो बहुत ही अच्छा दे रहा है। जितना आप टाइट करते हैं उतना ही फोर्स जो है सो फैलता है, फुहारा की तरह पानी देता है। ये वीडियो कैसा लगा मेरे कमेंट करें, मुझे कमेंट करें। और इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के घंटी को भी ज़रूर दबा दें। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।